ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आप जो प्यार और सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत धन्यवाद। भोलेनाथ आपको हमेशा खुश रखें, हमेशा आनंद में रखें, बस मेरी यही आपसे दुआ है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भगवान की कृपा पाने का सबसे आसान तरीका क्या है। मैं यकीन मानिएगा कि जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा, और इस तरीके को आप आजमाएं, इस प्रयोग को आप करें, आप पर ईश्वर की कृपा बहुत होगी और जीवन में कभी भी कोई भी परेशानी नहीं जाएगी। तो दो चार तरीके हैं, आप हर एक तरीकों में से जो आपको अच्छा लगे वो आप अपना सकते हैं और अपने जीवन में उसे आप ला सकते हैं। पर शर्त यह है कि ये उपाय आप करेंगे तभी इस वीडियो को पूरा देखें, बीच में या तो छोड़ के चले जाइए, क्योंकि आप उपाय सुन लेंगे फिर करेंगे नहीं और फिर कहेंगे कि हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ पंडित जी, हम क्या करें। तो इस तरह की सिचुएशन से आप बचें, आप उपाय को करें और खुद इसका अनुभव करें। उससे पहले एक छोटा सा मैं निवेदन आपसे करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में लिखना है ओम नमः शिवाय, जय शिव शंभो, हर हर महादेव। भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखे जो आपको अच्छा लगे। दूसरी बात है कि स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लें। अपॉइंटमेंट लेकर आप हमसे बात कर सकते हैं, उसका शुल्क, उसका फीस लागू है। अपॉइंटमेंट व्हाट्सएप पर मिलता है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहला तरीका आपको भगवान की कृपा प्राप्त करने का, अगर आप अपने ईश्वर की कृपा चाहते हैं तो सबसे बड़ी और मुख्य बात है कि अपने माता-पिता का पूर्ण समर्पण के साथ सम्मान करें, उनकी, उनको खुश रखें, क्योंकि इस दुनिया में हर जगह माता-पिता नहीं, भगवान नहीं हो सकते, इसलिए उन्होंने हमारे माता-पिता बनाए, तो वो हमारे जीवन की पहली प्राथमिकता हो। हमारे सास ससुर भी हमारे माता-पिता ही हैं, हमारे माता-पिता तो माता-पिता हैं, दोनों के लिए, लड़का हो लड़की दोनों के लिए। तो उन्हें हमें खुश रखना है, उन्हें बहुत अच्छे से रखना है, क्योंकि अगर उनकी दुआएं हमें मिलेगी, माँ की दुआओं में और पिता की दुआओं में इतना असर होता है दोस्तों कि शायद आप सोच भी नहीं सकते कि आप कहाँ से कहाँ पहुँच सकते हैं। इसलिए ये बहुत बड़ा वैज्ञानिक तर्क भी है, ये बहुत बड़ी बात है, इसे आप हल्के में मत लीजिएगा। दूसरा और सबसे महत्वपूर्ण है किसी का हक न खाना। ईश्वर किसी का हक नहीं खाता, हर एक व्यक्ति के हक का उसे चीज़ वो जरूर देता है। तो अगर कुछ चीज़ें हमारे हाथ में हो कि हम किसी का हक खा रहे हैं तो आपको ईश्वर की कृपा नहीं हो सकती दोस्तों। किसी का भी हक ना खाएं, चाहे वो सूक्ष्म से सूक्ष्म हक क्यों ना हो, उसका हक उसे दे। आप खुद आगे रहकर पहल करें, दें।
इससे ईश्वर बहुत खुश होता है। तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात है प्रकृति का सम्मान, प्रकृति का दोहन से बचाएं। जो भी हमारे इस प्रकृति के लिए जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें जो हम खुद कर सकते हैं, हम खुद स्वयं, हम नहीं किसी की बात करते। पौधे लगाना, जल संरक्षण करना, जितना आप प्रकृति की सम्मान इज्जत करेंगे, उसे सहेजेंगे, उतनी ईश्वर की कृपा आप पर होगी। ये प्रैक्टिकल है, इन्हें आप करें। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप पर ईश्वर की बहुत कृपा होगी। और सबसे महत्वपूर्ण गुरु मंत्र का जाप करते रहें। अच्छा लगा लाइक करें। ओम नमः शिवाय।